डेली कनेडियन न्यूज बुलेटन इन हिंदी एंड उर्दू, अउनली अट्टैक टीवी पॉप फ्रांसिस की मुआफी ना काफी है, कैनेडा के मुकामी कबाल का कहना है कि ये एक जबरदस्ती की मुआफी सियासी मास्टा थी, मुआफी से आगे काम करने की सरूरत है कनेडियन फॉज में जिनसी बद इंतिजामी से निमतने के लिए आएंदा माह जाईजा लिया चाएगा कनेडियन वजिर दिफा का कहना है कि हट में रिपोर्ट 20 मई को सामने आ सकती है, फॉज में जिनसी हरासानी के लिए एक अज़ाद रिपोर्टिंग का निजाम बनाया चाएगा उंतिरियो में तेल की कीमतों में आर्जी रिलीव देर पान नहीं होगा, माहरीन का कहना है कि इससे मईशद पर बड़ा असर पड़ेगा, सुबाई टेक्सों में कमी से गाड़ी चलाने वालों को कुछ रिलीव मिल सकता है यूकरेन में जंगी जराइम का इजाम, अमरीका और यॉर्पी यूनियन का रूस पर मजीद पाबंदियां लगाने का ऐलान, बरतानिया का जी सेविन और नेटो मुमालिक से रूसी बहरी जहादों पर पाबंदी लगाने का मतालबा, यूकरेन के साथ जंग रूस के लिए मजीद मौशी मुश्किलां पैदा हो गई, अफगानिस्तान की अवाम को बढ़ती हुई महिंगाई का सामना, माहِ नमजान में अशेय खुर्दनोष की मांग में जाफा, रसब में कमी, दुकानदारों और ताजरों पर जर्माना और लाइसंस मनसूप करने का मतालबा, अवज़ यूफरेंदी यझ व्ना स्कूर्व शिल क मुश करूंumm इन तो सक्षाbstह you nᅜज थूर थक्ति तड़ वशेड़ में श्यटन अवस्कुर्व श्वщकिltry लओनि छ ड्रमात्टान स्म्ठव और लोग डुकानustारी neu अब अगला मेसेज आपके कार और होम इंशोरेंस में भारी बचत का क्या आपके घर या कार की इंशोरेंस का रिन्यूवल ड्यू है और आपको तलाश है सही कवरेज के साथ-साथ अच्छे रेट्स की कैनेडा में अपनी नेट वर्थ बढ़ाने के लिए आपके पास एक तजर्बाकार और काबले इतमाद रियाल्टर होना बहुत जरूरी है अगर आप रियल स्टेट एजेंट हैं तो होम लाइफ ड्रीम रियालटी के कंपेटिटिव पैकेज से जरूर फायदा उठाईए और प्रेजिडेंट और ब्रोकर ओफ रैकर्ड शकील आलम को 4167271624 पर जरूर राबता कीजिए कैनेडा में चर्चिस के जरे दिमाम चलने वाले रिहाईश स्कूला में मुकामी कबाईल से तालुग रखने वाले बच्चों की हलाकतों और उनके साथ किये जाने वाले गैर इनसानी सलूग पर पौप की मौफी के बात मुकामी कबाईल का रदे मल भी सामने आ रहा है मजीद चान देखें इस डिपूर्ट में कैनेडा में चर्चिस के जिरे इहतेमाम चलने वाले रहाशी स्कूलों में मकामी कबाई से तालुक रखने वाले बच्चों की हलाकतों और उनके साथ किये जाने वाले गएर इंसानी सुलूप पर पॉप की मौफी के बात मकामी कबाई का रदे अमल भी सामने आ रहा है औसियर्स इंडियन बैंड के सरवरा क्लेरिंस लॉई ने मौफी नामा देखने के बात कहा कि वो नारास और मायूस है ये एक जबरदस्ती मौफी थी ये एक सियासी मौजरत थी चीफ लॉई ने कहा कि जब किसी को मौफी मांगने पर मचबूर किया जाता है तो मैं नहीं समझ की की गए ये चर्च अर्वो डॉलर की तंजीम है लॉई ने मजी oven कहा कि ये अमीर बहत अमीर है और इसकी वज़ा से हमारी first nation जबान का नुकसान हुआ बहत ज़्यादा सकाफती नुकसान हुआ और माज़ी नुकसानात की तरह जाने के लिए इन अर्वो में से कुछ को चीफ लॉई को लगता है कि माली जज़ा और मौफी से आगे मज़ीद काम करने की जरूरत है उन्होंने कहा कि वाकियात के मुझरमाना तहकीकात होनी चाहिए उन्होंने मज़ीद कहा कि मौफी बहुत ताखीर से आई और अब कारवाई का वक्त है अब कोई अच्छे अलफाज नहीं अब कोई जाली जबरी मौज़त हमें कुछ खुसे और अमल की जरूरत है लॉई ने कहा कि ये मेरी राए में गुसा और अमल का वक्त है पेंटिंग्टिन इंडियन बैंड के सरवराग ग्रेग गैबरिल ने भी सैलिक्स ओकानागन नीशन अलाइंस के एक बयान में पाप की मौज़त पर सोर दिया चीफ केबरिल ने एक बयान में कहा कि वजीर आज़म सरकारी औहदेदारों की जानब से मौज़त और खाली अलफास या वैटिकन का दारा इस तक्रीफ को कभी ठीक नहीं करेगा जिसका हमारे लोगों को सामना करना पड़ा वो गवाहते और बरदाश्ट करते रहे कैनेडा की वजीर दिफार अनीता आनन का कहना है कि कैनेडा की अफ़ाश में जिनसी बद इंधामी से मजीद बहतर थरीके से किस तरह निम्टा जा सकता है उस पर आइंदा माह चायजे की तवक्व है पीर को सैनिट के गौमी सलामती कमेटी के सामने गवाही के दारान आनन ने कहा कि सुप्रीम कोड के साबिक जस्टिस लोईस आर्बर की तरफ से पाँच मेजिंसी हिरासानी के लिए एक आज़ाद रिपोर्टिंग का निजाम बनाने के इमकानाफ में खत्मी रिपोर्ट 20 माई को उनके हाथ में आने की तवक्व है नजर सानी के मेंडिट के मताबिक आनन के पास रिपोर्ट आम करने के लिए 10 दिन होंगे जब उन्हें पहुँचाई जाएगी गुजशता एक साल के दोरान जारी तहकीकात और खुसूसी मीडिया रिपोर्ट के सिलसले ने फाज़ में सीनियर रहनुमाओं के खिलाफ जिन्सी बद इंतिजामात पर कामी एहतसाब को जनम दिया है अर्वर को फाजी जिन्सी बद इंतिजामी के लिए एक आजाद रिपोर्टिंग सिस्टम की तश्कील के लिए सिफारिशाद पराहम करने का काम सौपा गया था जो के मिलिटरी चेन आफ कमांड से बाहर है मतासरी ने बर्सों से खबरदार किया है कि उन्हें हिरासा करने और बत्तमीजी के इल्जमात के साथ सामने आने पर अक्सर पोजी आला अफसरान की तरफ से इंत्कामी कारवाईयों का सामना करना परता है ताहम पौज अब भी उनी मसाइल के पहलों को हल करने के लिए काम कर रही है कनेडियन सूब अंटेरियो में गैस की कीमते रिकार्ड बुलंदियों तक पहुँचने के साथ टैक्स में कमी की जा रही है ताहम माहरीन का कहना है कि अगर्चा इन टैक्सों में कमी से गाड़ी चलाने वालों को कुछ रिलीव मिल सकता है ये एकदमाद इस मसले की जड़ को हल नहीं करते मजीद चामते हैं इस डिपोर्ट में केनेडियन सूब ऑन्टैरियों में गैस की खीमते रिकार्ट बुलंदियों तक पहुचने के साथ सूबा गैस और इन धन के टैक्सों को आरजी तोर पर कम करने के लिए अलबेटा के साथ नक्षे कदम पर चल रहा है ताके गैस की बढ़ती हुई गैमतों को रोकने की कोशिश की जा सके अगर्चा इन टैक्सों में कमी से गाड़ी चलाने वालों को कुछ रिलिफ मिल सकता है माहिरीन का कहना है के ये एकदमात इस मसले की जड़ को हल नहीं करते जो सुबाई दारह इक्तियार से बाहर मौजूद है केनेडियन्स फॉर आफ़ोडेबल इनरजी के सदर का ख्याल है के इन्हन के टैक्सों में फी लीटर पांच अशारिया तीन फीसद कमी से पूरी मईशत पर वसी असरात मुरतब हो सकते है बश्रत ये के हमारी सप्लाई चेंड डीजल पर बहुत ज़्यादा इन्हसार करती है ये यगीनी तोर पर बहुत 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 बहुते कीमतों, का मरहला तैह करता है मجھे लगता है के सारफिण इसका खिर मगदम करेंगे उंटेरियो हकूमत ने कानून साजी मुतारिफ कराई है जो सुबाई गैस टेक्स में 5.7 सेंट फी लीटर और इनन के टेक्स में 5.3 सेंट फी लीटर 6 माह तक कमी करेगी 2018 में किये गए एक मोहिम के वादे को पूरा करते वे अगर ये चानून साजी मनजूर की गई तो ये जुलाई में नाफिस हो जाएगी पिछले महीने अलवेटा हुकूमत ने भी ऐलान किया था कि जब तक वेस्ट टेक्सास इंटर मेजट करूट की गईमत 90 यूएस टॉलर से उपर रहेगी वो अपना 13 सेंट फी लीटर गैस और डीजल टेक्स वसूल करना बंद कर देगी माईरीन का कहना है कि ये बदकिस्मती से इस बन्यादी मसले का अजाला नहीं करता जो गैस की गैस की गैमतों को पहले से जादा बढ़ा रहा है और यही तेल की बढ़ती हुई आलमी मांग और पैदावार में कमी नहीं तो जमूत के दर्मयान बन्यादी अदम तवाजन है तेल की बढ़ती हुई मांग उस वक सामने आई है जब दुनिया भर की हुकूमते अपनी कोविड-19 पाबंदियों में नर्मी कर रही है दूसरी जानिब यूकरेन पर हमला करने के बाद रूस पर आइद आलमी पाबंदियों के दर्मयान रूस की तेल की पैदावार में कमी आई है अमरीका और रूसी सदर विलादमीर प्यूतियों की दो बेटियों और रूस के सबसे बड़े बैंक के खलाब एक्दमाद करने पर गोर कर रहा है इस वाले से मजीद चानते हैं अमरीका और यॉर्पी यूनियन ने यूक्रैन में जंगी जराइम के इल्जाम पर रूस पर मजीद पाबंदिया लगाने का ऐलान किया है गर्मलकी मीडिया के मताबिक अमरीका रूसी सदर विलादरमीर प्यूटन की दो बेटियों और रूस के सबसे बड़े बैंक के खलाब एक्दमाद करने पर गोर कर रहा है वाइट हाउस के तरजमान जेन साकी का कहना है कि रूस के मजीद मालियाती इदारों, नई सर्मायकारी और रूसी हकूमत के एहलकारों और उनके खांदान के अफराद पर नई पाबंदियां लगाई जाएंगी यॉर्पी यॉनियन हुकाम के मताबिक रूसी बहरी जहाजों को यॉर्पी यॉनियन की बंदरगाहें इस्तिमाल करने से रूपने समय दीगर नई पाबंदियां आयत की चा सकती है रूसी माईशत को मजीद कमजोर करने के लिए बरतानिया ने नई हिकमते अमडी अपना ली जी सैवन और नेटो मुमालिक से रूसी बहरी जहाजों और बंदरगाहों पर पाबंदी लगाने का मतालबा कर दिया युक्राइन के साथ जंग रूस के लिए मजीद मौशी मुश्किलां पैदा हो गई बरतानवी सेकरेटरी खरजो का कहना है के मौजूदा पाबंदियों ने रूस के लिए 350 अरब डॉलर और 60 पीसद गर मलकी जखायर का हुसूल नामुम्किन बना दिया दूसरे चानब अमरीकी टेटनलाजी कमपनी इंटेल ने भी रूसी एकदामात की मुझबत करते वे मासकों से कारोबारी तालुकात मन अता कर दिये अधर मैकसिको में मौजूद अमरीका जाने के खौाहिश मन सेंक्रो यूक्राइनी शहरियों को स्पोर्ट्स सेंटर मुंतकल कर दिया गया जिसे हाल ही में हकुमती शेल्टर में तबदील किया गया था गुजिशतामा अमरीकी सदर जो बाइडन ने एक लाग यूक्राइनी शहरियों को मुल्क भर में आबाद करने का ऐलान किया था अफगानिस्तान के लोगों का अशेय खुर्दोनोश की किमतों में जाफे की शिकायत करते हुए कहना है कि रमजानल मुबारक की आमत के साथ ही अशेय खुर्दोनोश की किमते आसमान को छूने लग जाती है अशेय खुर्दोनोश की बढ़ती हुई कीमतों ने उनकी जिन्दगी मुश्किल बनाती है मजीच चांते हैं इस रिपोर्ट मे अवऑनिस्टान की आवां भी रोज बारोज बढ़ती हुई महुझाई का सामना कर रही है अवऑनिस्टान के लोगों का अशेय खुर्दोनोश की बढ़ती हुई किमतों ने उनकी जिन्दगी मुश्किल बना दी है अवानिस्तान के लोगों का मतालबा है कि इसलामी अमारत अश्या-खर्दोनोश की गीमतों को कंट्रूल करे एक दुकानदार का कहना था कि माहर रमजान में अश्या-खर्दोनोश की मांग में इज़ाफा हो जाता है जबके गयर मलकी जंगी सुरत हाल की वज़ा से अश्या-खर्दोनोश की रसत ताखीर का शिकार होती है जिसकी वज़ा से महंगाई चनम लेती है लहाज़ा दुकानदारों का इसमें कोई कुसूर नहीं सब कोच ताजरों के हाथ में है अगर ताजर वक पर बरामदात करें तो दुकानदार ज्यादा कीमतों पर अश्या फरोग नहीं कर सकते अगर तरीका साही पर वक दलता मुनाजाम रावरी ना इहतिका कीगी ना दुई दूमरा कीमत खास टाख टीवी के पाकसान स्टूडियो से फलवक्त इतना ही मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रही हैं टाख टीवी